तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक बड़ा न्यू गलत सीन से भरे पड़े pubg the mobile game play video में। और यार इस मैच में आखिरी बंदे को हमारा चैलेंज होता है कि सिर्फ AWM से मारना है। गन अपने पे पड़ी होती लेकिन क्लोज रेंज में जाके ओम से ही पेलना होता है। और वहां पे भी गलत सीन होंगे यार, वहां पे पहुंचने तक बहुत ज्यादा गलत सीन होंगे। खैर फिलहाल के लिए मिलिट्री एरिया है और यहाँ पे सिर्फ गिने चुने दो तीन बंदे उतर रखे हैं अभी के लिए।
दो तीन बंदे हैं। ओ भाई एक नीचे ही है भाई नीचे आ लो सभी।
Marked a location.
आ रहा है पुश डाल रहा है हम पे। नेड आ गया भाई माँ की कसम। तुम नीचे उतरोगे? इसके पेड़े डाल दे।
और ये बंदा जितने तेजी से अंदर रस करता है उससे डबल तेजी से हम इसको लोबी भेज देते हैं। और यार ऊजी से लॉन्ग रेंज हो नहीं पा रहा था यहाँ।
ये दे ये ले अब रख। अबे हट नहीं हट वहाँ से।
भाई आ गया वो मदद कर दे थोड़ी।
भाई जी आसान दे दो यार थोड़ा। भाई जी आसान कर दो थोड़ा। बचा लो हमें। बोलना नुबड़े। ओ नुबड़े।
और हमारे भाई यहाँ पर गुस्से में आ चुके हैं। और यार आएगा भी कैसे नहीं गुस्सा, मतलब अभी अभी हम लोग यहाँ पे उतरे हैं और भाई जी तीन तीन बार नॉक हो चुके हैं। और ऐसा भी नहीं कि यार थोड़े टाइम बाद नॉक हुए हों, बिल्कुल नहीं। अभी रिवाइव दिया दूसरी बार नॉक, फिर से रिवाइव दिया तीसरी बार नॉक। तो हाँ गलत सीन यहीं पे चालू हो चुके थे। खैर अब देखो मिलिट्री एरिया में सिर्फ और सिर्फ यही गिने चुने तीन बंदे पहुंच रखे थे। अब यार गलती मैं ये कर देता हूं कि मैं बॉस के पास नहीं उतरा। अब देखो कुछ कह भी नहीं सकते, कभी लोग यहाँ बॉस के पास उतरते वो दानव के पास, और कभी-कभी लोग अलग-अलग जगहों पे पहुंचते हैं, कुछ कह नहीं सकते इस गेम का। खैर जो भी हो मिलिट्री एरिया खाली करके हम चल देते हैं बॉस बूस के पास, क्योंकि यार क्या पता यहाँ पे कोई मिल जाए।
I know I would know कि मुझे पता है ना। ये तीन तीन लोग है भाई। भाई कुत्ते कुत्तों ने कर दिया काम कुत्तों ने कर दिया भाई उसका काम। मार दे मार।
भाई कुत्ते पड़ गए भाई पड़ गए। भाई जान बचा।
भाई कितने सारे कुत्ते थे।
ओ भाई हमारे
ओ भाई ये क्या है?
और यहाँ pubg में असल जिंदगी वाले सीन हो रहे हैं, मतलब यार यहाँ पे भी कुत्ते पीछे पड़ गए। असल जिंदगी में तो पड़ते थे यार, मेरे को लगा था pubg में तो कुछ नहीं होता ऐसा। उसके बाद pubg ने कुत्ते डाल दिए मैच में और गाड़ी के पीछे पड़ गए थे वो। खैर उस बंदे की गाड़ी बिल्कुल पलट के सीधा हो जाती है, मतलब यार कहते हैं फास्ट एंड फ्यूचर के सारे पार्टियां ही बनाएंगे वो। खैर जो भी उसके पीछे कुत्ते पड़ते, लेकिन हमने की ले ही ली और चलते हम दूसरे बॉस की तरफ।
आइए ना आइए चल के आइए ना आइयो आइयो। खाना बहुत ओ भाई हाँ वो बड़े करके दिखाना।
अब आपने कुछ लोगों को देखा ही होगा यार, वो लोग रास्ते पे जो कुत्ते बैठे होते हैं उन पे भौंकने लगेंगे, उसके बाद गाड़ी भगा के निकल लेंगे। यहाँ पे भी सेम वही सीन होता है, बस फर्क इतना था यार, यहाँ पे कुत्ता नहीं दानव होता है, और यार वो दानव अगर पकड़ लेता ना गलत सीन हो जाता है। खैर दानव से भी पंगे ले लिए, कुत्तों से भी पंगे ले लिए, अब आखिरकार जाके बंदों से पंगे लेंगे। अब आगे ड्रॉप हुआ है और यहीं बंदे बैठे हैं।
भाई ना स्कूल के अंदर ऑलरेडी पहले बंदे हैं। क्या भाई क्या जाते हो यार तुम वहीं से जा रहे हो। एक और टीवी भी ले रहा है वहीं पे। तो मारना पेटी है स्कूल के अंदर भी बंदे हैं। ये पेड़ डाली यार किससे पेड़ डालू इसकी?
और हमारे भाई पे यार गोली भी नहीं पड़ी है। देख रहे हो मतलब फकीर कतई फकीर बन रखे हैं, फकीरों के राजा। मतलब पेटी डालने के लिए गोली भी नहीं पड़ी थी। खैर यहाँ पे दो तीन बंदे मैं पेल चुका हूँ, लेकिन अभी भी स्कूल के अंदर कुछ बंदे बैठे पड़े थे। अब करना क्या था यार, हम लोग यहाँ से घूम के जा रहे होते हैं।
एक बाहर से आ गया। जल्दी आ जल्दी आ फ्लेयर चल गई जल्दी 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 जल्दी। यहीं पास में फ्लेयर चल गई है।
और यहाँ पे घूम के जाने के चक्कर में यार पकड़ ही लिया था इसने, लेकिन बच गए। खैर यहाँ पे फ्लेयर चली होती है तो यार जल्दबाजी में हम लोग गाड़ी की ओर भगते हैं और फटाफट से जाएँगे उधर।
तौबा तौबा कोई आया भाई।
और ये निहत्ता नंगा बंदा न जाने कहाँ से आ रहा था। अब जहाँ तक मेरे को पता यार ये बॉट तो नहीं था, ये भैया जी न जाने कहाँ पे उतरे होंगे और अभी तक उस पे गन भी नहीं पड़ी थी। कहीं नो वेपन चैलेंज तो नहीं कर रहा था वो। खैर जो भी हो अपन चल देते हैं बाकी बंदे पकड़ने के लिए। अब फ्लेयर सामने चलिए और यार फ्लेयर पे बंदे होंगे ही होंगे। और ये होती है दूसरी फ्लेयर, क्योंकि पहली फ्लेयर नीचे उतर चुकी है पहले ही। महँगी गन होगी इन पे।
मार दे। मारेगा क्या वो?
कितनी फ्लेयर मंगा रखे हैं ये?
और यहाँ पर चलती गाड़ी से तुम्हारा भाई तीन बंदे पकड़ चुका है, लेकिन देखो यहाँ पे कोई फ्लेयर की गन वाला बंदा अभी तक नहीं दिखा है, यानी कि इनका चौथा टीममेट यहीं कहीं है और उस पे सबसे महँगी गन पड़ी होती है।
आएगा कब? ये भी अलग टीम है।
और यहाँ पे पता चलता है कि ये भैया दूसरे टीम के बंदे हैं और इन पे ग्रोजा पड़ी होती है। खैर जो भी हो, यहाँ पे मैं फटाक से ग्रोजा उठाता हूँ और क्योंकि ये नॉक हुआ था तो यार और भी बंदे हो सकते हैं इधर।
गाड़ी आ रही है कुछ तो आ रहा है। तेरा मुँह के सामने यार। उतरा।
Marked a location.
ओ भाई लेट कर दिए थे तो मैं तो गया था अभी।
और जब से pubg में यार वो बीप बीप करने वाले टावर हटे हैं तब से हर एक बंदे पे फ्लेयर पड़ी होती है। इन पे AWM पड़ी है, ग्रोजा पड़ी है और फ्लेयर भी पड़ रखी है। और खैर जो भी हो, यहाँ पे दो फ्लेयर से काम चल जाता है बहुत है अपने के लिए। अब यहाँ से जाएँगे सीधा पोचंकी, वहाँ पे पकड़ेंगे बंदों को, लेकिन उससे पहले हम धड़बड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है वन एक्सबेट, जिसकी मदद से आप कई सारे गेम्स जैसे कि क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल और ई स्पोर्ट्स पर बेट पुट लगा सकते हो। साथ ही साथ इसमें आपको आपके पहले डिपॉजिट में मिलता है सात हजार रुपये तक का बोनस अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि कमेंट सेक्शन में होगा। और इसमें जीते हुए पैसे विड्रॉ करना बिल्कुल हलवा है, क्योंकि इधर पेटीएम, पेपाल, गूगल पे सब कुछ अवेलेबल है। तो हाँ यार, देखो कौन सी टीम सबसे तगड़ा खेलती है और दिमाग से पैसे कमाओ। इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
क्या कर रहा है? बैठ जा। कहाँ ठोक रहा है?
और यहाँ बगल से हमें सप्रेसर लगा के ग्रोजा चलने की आवाज आई थी। देख रहे हो, मतलब इस मैच में हर किसी के पास AWM पड़ी है, ग्रोजा पड़ी है, फ्लेयर पड़ी है, हर कोई महँगी चीजें लेके घूम रहा है। खैर जो भी हो, AWM तो यार अपने पे भी पड़ी है, तो क्यों ना चलाने की थोड़ी सी कोशिश कर दी जाए, क्या पता कोई नॉक हो जाए गलती से।
कहाँ नॉक लगाना है? बैठ जा। इसके अंदर है।
अब AWM से डैमेज तो दिया था, लेकिन यार वो नॉक ना हो पाया, तो मैं ग्रोजा बदलता हूं और दो बंदे अभी नॉक हो चुके हैं और ध्यान से जाना होगा इधर।
तेरा लेफ़्ट रिवाइव दे रहा है। नहीं नहीं नॉक हुआ है। अंदर है। इजी के।
क्या? भाई भाई पता कितनी AWM है? सब मतलब मैं चार पाँच AWM नहीं
अब जिंदगी में कुछ ऐसे मैच होते हैं यार AWM ढूंढते रह जाओ, कहीं पे भी नहीं मिलेगा। लेकिन इस मैच को देख लो, AWM की लगभग मेरे पे 40 गोली पड़ी है और हमारे भाई पे 50 गोली पड़ी होती है और हर एक बंदे पे ग्रोजा और एम टू फोर नाइन हर किसी पे पड़ी होती है। खैर यहाँ पे मैं अपनी ओम उठा के आ चुका हूँ स्कूल के बड़े घरों के बगल में।
भाई क्या हगा है भाई बहुत गंदा हगा यार।
और यहाँ पे किस्मत धोखा भी देती है और साथ भी दे जाती है, दोनों चीज एक साथ होते हैं। अब देखो मैंने पूरी जान लगा दी थी पहला शॉट हेड शॉट पेलने की, सर पे रखा, सर पे गोली चलाई, लेकिन न जाने कैसे और क्यों वो उसके सर के ऊपर से चल देती है गोली। लेकिन पता नहीं क्या होता है यार, वो हटता नहीं उधर से। मेरे ख्याल से बगैर ईयरफोन के खेल लेते भाई, और आगे भी बंदे उस घर के, यानी कि तो करना क्या था यार, दूसरी गोली पे वो नॉक हो जाता है। अब वो सिर्फ नॉक हुआ था, पेटीएम डाल ना पाए और अभी भी फुट स्टेप आ रहे हैं छत के ऊपर से। तो करना क्या है यार, थोड़ी देर इंतजार करते हैं और उसके बाद भगते हुए छत पे रस कर देंगे। अब
मारी मत मारियो मत। अब भाई आपकी कितनी जल्दी होती थी डालने की। भाई जब डालना था तब तो डाला नहीं।
अब यहाँ पे हमें एक घरेलू सांप तो मिल जाता है, लेकिन ये सांप वो नहीं था जिसको AWM चिपकाई थी, न जाने वो कहाँ गायब हो गया। खैर यहाँ पे हम लोग थोड़ी देर इंतजार करते हैं, ये देखते हैं कि क्या पता ये लोग रस कर दें यहाँ से। अब देखो मैं रस जरूर करता हूँ, लेकिन सीन ऐसे हो रखे यार, हम लोग जोन के बाहर बैठे हैं और अंदर घुस के कोई नॉक हो गया, बचना मुश्किल हो जाएगा।
मुझे मारना नेट करना ऊपर वाले फ्लोर में
और यहाँ पर वो लोग भी खिड़कियों से चिपके पड़े हैं, यानी कि यार जैसे हम लोग बाहर जाएंगे सीधा पेटी डलेगी, तो संभल के खेलना पड़ेगा। और यहाँ पर मैं दुनिया भर की प्री फायर देता हूँ, चला दी ग्रोजा की गोली बर्बाद कर दी, लेकिन यार वो बंदा दोबारा से दिखता नहीं उस खिड़की पे, बैठे पड़े वो अंदर पे। तो करना क्या था यार, मैं उठाता हूँ नेड और दे पटक के फेंकता हूँ, वहीं पे फेंकूंगा जहां पे बंदा बैठा था। तो नेड भी फेंक दिया, गोली भी चला दी, प्री फायर भी दे दिया, एक बार नॉक भी कर दिया था इन्हें, लेकिन उसके बाद भी यार पेटी ना बना पाया और उसके ऊपर से जोन पूरी तरह से हट चुका है यहाँ पे। तो हम लोग क्या सोचते हैं यार, क्यों ना पहले जोन जाया जाए। अब देखो वहां बाहर लड़ने जाएंगे कुछ भी हो सकता है, लेकिन जोन में जाएंगे तो कम से कम ये जोन के अंदर आके लड़ाई तो लेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, गाड़ी उठाते हैं और निकल जाते हैं इधर से।
और वो लोग वहां पे अभी तक गोली चला रहे हैं। किस पे गोली चल रही है यार मैं समझ नहीं पा रहा। तो मैं बोलता हूँ ये सब गया कद्दू लेने, जून पे चलो, नहीं तो ये लोग जून से ढिल जाएंगे, बैठे रहेंगे वो लोग वहां पे, लेकिन वो रस नहीं करेंगे। तो हाँ जून पे यहाँ पहाड़ी पे आके रुक चुके हैं और देखो जून थोड़ा और साइड में हो चुका है, तो हम लोग गाड़ी लेके जाएंगे उधर और तैयार हो जाओ क्योंकि सांपों से पंगा होने वाला है, सांपों की बस्ती पे घुसना पड़ेगा। खैर यहाँ पे हम इंतजार करते हैं उन नीचे वाले बंदों का, गाड़ी लेके आ रहे वो।
सारी चीज़ें हाँ निकाला। ये वो बहुत चलाते हैं, ये यही पहन कर रहा था।
और आखिरकार ये गिल्ली सूट वाला बंदा हाथ में आता है। यही वो बंदा था यार जिसको छत पे AWM चिपकाई थी, न जाने कहाँ गायब हो गया था। अब आए भाई पकड़ में। खैर यहाँ पे उसका टीममेट उसे छोड़ के पहाड़ पे चल देता है। उसने बोला यार तुम गए कद्दू लेने, मैं निकल रहा हूँ यहाँ से। तो करना क्या था यार, हमको भी वहीं पहाड़ पे जाना पड़ता है और यहाँ पे हर तरफ झाड़ी झाड़ी है, यानी कि हर तरफ सांप ही सांप होंगे।
और होंगे यार। गाड़ी भी नहीं।
और यहाँ पर ये लोग सांप भी पूरी तैयारी से बने हैं, मतलब यार कपड़े फेंक दिए, नंगा हो रखा है बंदा बिल्कुल, और लेटा पड़ा है झाड़ी में। खैर अपने पे अब गाड़ी भी नहीं बची है क्योंकि फोड़ना पड़ेगा इसको। और अभी भी बाकी हैं गिने चुने तीन बंदे। अब देखो मैच जिस हिसाब से शुरू हुआ था यार, मेरे को लग नहीं रहा था कि इतने किल भी हो पाएगी जिंदगी में, लेकिन हाँ आखिरकार हो ही गई। अब नीचे स्मोक वगैरह बने पड़े थे तो बंदे भी नीचे ही बैठे होंगे। अब हमारे भाई को कोई दिखता तो है, लेकिन यार मैं थोड़ा पीछे बैठा हूँ तो आगे जाके देखना पड़ेगा।
कवर में
और अगर आप ध्यान से देखोगे तो यार हर एक बंदा नंगा हुआ पड़ा है यहाँ पे, ताकि वो आराम से सांप बन सके। बहुत ही बढ़िया।
अब देखा है? ये लो चाय वाला।
और काफी टाइम बाद एक ऐसा बंदा दिख रहा है यार जिसने कपड़े तो पहने हैं, नहीं तो आखिरी सर्कल होता है ये सबसे पहले बैग खोल के कपड़े फेंक देते हैं ताकि ये सांप बन सके। खैर अब बचा है आखिरी बंदा, और देखो यहाँ हम बिल्कुल पत्थर के ऊपर चढ़ के देख रहे हैं, कहीं पे भी नहीं दिख रहा वो, यानी कि वो भी कपड़े फेंक के कहीं लेटा है।
ओ भाई साहब एक गाने का। ये रहा है। हाँ तो मारेगा नहीं क्या? हम किसका ना?
नॉक हो गई हो। अबे मार दे। हाँ मार दी।
और अगर आप ध्यान से देखोगे तो यार pubg वालों ने आखिरी की स्क्रीन दोबारा बदल दी। चिकन चुकन होने पे पहले वो एमवीपी वाला होता था, फिर पता नहीं 30 सेकंड और आप मजे कर सकते थे, लेकिन अब शायद सिर्फ 10 सेकंड होता है। खैर आखिरी बंदे को AWM पेलना था और पेल देते हैं। और देख रहे हो यार वो भी कतई नंगा बैठा होता है, बिल्कुल बेशरम बंदे हैं, बिल्कुल बेशरम। खैर इसी के साथ चिकन चुकन हो जाता है। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते ये आखिरी बंदे को जो ओम चिपकाई और बाकी गलती से हेडशॉट वगैरह के लिए एक लाइक ठोकना मत भूलना। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे गलत सीन वाले गेम प्ले और सस्ती कमेंट्री के लिए। और यार जाते जाते एक एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।